आज स्कूल से छुट्टी होती है और चिड़िया के दोनों बच्चे सुबह देर तक सो रहे होते हैं। चिड़िया आती है और उनको डांटती है, चलो बच्चों उठ जाओ, तुम दोनों अभी तक सो रहे हो, देखो कितना टाइम हो गया है।
अम्मी अम्मी आज तो स्कूल से छुट्टी है, क्या आप आज हम दोनों को पार्क ले जाओगी? हमने झूले लेने हैं और आज तो हम नाश्ते में हलवा पूरी खाएंगे, यम। अच्छा बच्चों चलो ठीक है, मैं तुम दोनों को पार्क ले जाऊंगी। चलो अब मैं नाश्ता बनाती हूँ, पहले नाश्ता करते हैं फिर पार्क चलेंगे।
चिड़िया किचन में जाती है और जाकर नाश्ता बनाती है। चिड़िया गरम गरम हलवा पूड़ी बनाती है। चिड़िया के दोनों बच्चे हलवा पूड़ी से नाश्ता करते हैं। फिर दोनों बच्चे नहाते हैं। वो दोनों बहुत खुश होते हैं कि वाह, आज तो हम झूलों पर जाएंगे पार्क में, और वो नहा कर तैयार होते हैं। फिर चिड़िया अपने दोनों बच्चों को पार्क लेकर जाती है। पार्क में जाकर पहले बच्चे फुटबॉल के साथ खेलते हैं। उनको बहुत मज़ा आता है। वो इतने दिनों के बाद पार्क आए होते हैं। पहले वो दोनों बहन भाई फुटबॉल के साथ खेलते हैं। फिर वो स्लाइड लेने जाते हैं। उसका भाई पहले स्लाइड लेता है। चिड़िया अपनी बारी का इंतज़ार कर रही होती है। जब चिड़िया स्लाइड पर झूले लेने लगती है तो इतनी ही देर में वहाँ एक और चिड़िया आ जाती है और वो चिड़िया से लड़ाई करना शुरू कर देती है।
चलो उतरो मेरे झूले से, ये मेरा झूला है, मैं तुम्हें झूला नहीं लेने दूंगी। मैं पहले आई थी तो झूले भी पहले मैं लूँगी। चिड़िया आती है और अपनी बेटी को कहती है, आओ बेटा मैं तुम्हें आइसक्रीम लेकर दूंगी, दे दो उसको झूला, हम आइसक्रीम खाने चलते हैं।
वापसी पर रास्ते में कौवा भाई आइसक्रीम बेच रहा होता है। चिड़िया अपने दोनों बच्चों को आइसक्रीम लेकर देती है। बच्चे बहुत खुश होते हैं कि वाह, हम तो आइसक्रीम खाएंगे। दोनों बच्चे मज़े से आइसक्रीम खाते हैं। उसके बाद।
अम्मी अम्मी वो देखो खिलौने, मुझे खिलौने ले दो, मैंने खिलौने लेने हैं। तोते भैया ये खिलौने कितने का है? एक टेडी बियर मेरी बेटी को दे दो।
अच्छा चिड़िया बहन, मैं अभी देता हूँ। सबसे प्यारा वाला टेडी मैं अपनी बेटी चिड़िया को दूंगा।
शुक्रिया तोते भैया, बहुत प्यारा भालू है। चलो बच्चों अब तुम दोनों जाओ और जाकर सो जाओ, सुबह तुम दोनों ने स्कूल जाना है, सुबह जल्दी उठना है।
बच्चे जाकर सो जाते हैं। वो बहुत एक्साइटेड होते हैं कि सुबह को उठकर हम स्कूल जाएंगे और अपने दोस्तों को आज की कहानी सुनाएंगे।